ओम शांति ओम शांति आज 14 नमंबर 2023 दिन मंगलवार की साकार मुरली आईए अब सुनते हैं मीठे मीठे बाप दादा के मधूर महावाक्यों को मीठे बच्चे मनुष्य को देवता बनाने की सर्विस में विगन जरूर पढ़ेंगे तुम्हें तकलीफ सेहन करके भी इस सर्विस पर ततपर रहना है रहम दिल बनना है प्रश्न जिसे अंतिम जन्म की स्मरती रहती है उसकी निशानी क्या होगी उत्तर उनकी बुद्धी में रहेगा कि अब इस दुनिया में दूसरा जन्म हमें नहीं लेना है और ना तो दूसरों को जन्म देना है यह पाप आत्माओं की दुनिया है इसकी व्रदी अब नहीं चाहिए इसे विनाश होना है हम इन पुराने वस्तरों को उतार अपने घर जाएंगे अब नाटक पूरा हुआ गीत नई उमर की कलियां तुमको देख रही दुनिया सारी तुम पर बड़ी है जिम्मेदारी ओम शंति बाप पैट बच्चों को समझाते हैं कि तुम बच्चों को हर एक की जोती जगानी है यह तुमारी बुद्धी में है बाप को भी बेहद का खयाल रहता है कि जो भी मनुष्य मात्र हैं उनको मुक्ती का रास्ता बताएं बाप आते ही हैं बच्चों की सर्विस करने दुख से लिबरेट करने मनुष्य समझते नहीं है कि यह दुख है तो सुख का भी कोई स्थान है यह जानते नहीं शास्त्रों में सुख के स्थान को भी दुख का स्थान बना दिया है अब बाप है रहम दिल मनुष्य तो यह भी नहीं जानते कि हम दुखी हैं क्योंकि सुख का और सुख देने वाले का पता ही नहीं है यह भी ट्रामा की भावी सुख किसको कहते हैं दुख किसको कहते यह जानते नहीं इश्वर के लिए कह देते हैं कि वही सुख दुख देते हैं गोया उस पर कलंक लगाते हैं इश्वर जिनको बाप कहते हैं उनको जानते ही नहीं बाप कहते हैं कि मैं बच्चों को सुख ही देने आता हूँ तुम अब जानते हो बाबा आया है पतितों को पावन बनाने कहते हैं मैं सबको ले जाऊंगा स्वीट होम वे स्वीट होम भी पावन है वहां कोई पतित आत्मा रहती नहीं उस ठिकाने को कोई जानते नहीं कहते हैं कि फलाना पार निर्वान गया परंतु समझते नहीं बुद्ध पार निर्वान गया तो जरूर वहां का रहने वाला था वहां ही गया अच्छा वह तो गया बाकी दूसरे कैसे जाएं साथ तो कोई को ले नहीं गया वास्तव में वह जाते नहीं इसलिए सब पतित पावन बाप को याद करते हैं पावन दुनिया दो हैं एक मुक्तिधाम दूसरा जीवन मुक्तिधाम शिवपुरी और विष्णुपुरी यह है रावन पुरी परम पिता परमात्मा को राम भी कहते हैं राम राज्य कहा जाता है तो बुद्धी परमात्मा की तरफ चली जाती है मनुशे को तो सब परमात्मा मानेंगे नहीं तो तुमको तरस पढ़ता है तकलीफ तो सहन करनी पड़े बाबा कहते मीठे बच्चे मनुशे को देवता बनाने में इस ज्ञान यग्य में विखन बहुत ही पड़ेंगे गीता के भगवान ने गाली खाई थी न गालियां उनको भी और तुमको भी मिलती है कहते हैं न कि इसे ज्यादा इसने शायद चोथ का चंद्रमा देखा होगा ये सब हैं दंत कताई दुनिया में तो कितना गंद है मनुशे क्या-क्या खाते हैं जानवरों को मारते हैं क्या-क्या करते हैं बाप आकर इन सब बातों से छुड़ा देते हैं दुनिया में मारा मारी कितनी है तुम्हारे लिए बाप कितना सहज कर देते हैं बाप कहते हैं कि तुम सिर्फ मुझे याद करो तो विकर्म विनाष हो जाएंगे सबको एक ही बात समझाओ बाप कहते हैं अपने शांती धाम और सुख धाम को याद करो तुम असल वहां के रहवासी हो सन्यासी लोग भी वहां के लिए ही रास्ता बताते हैं अगर एक निर्वान धाम चला गया तो फिर दूसरे को कैसे ले जाएंगे उनको कौन ले जाएगा समझो बुद्ध निर्वान धाम में गया उनके बोधी तो यहां बैठे हैं उनको वापिस ले जाएं न गाते भी हैं जो पेगंबर है सबकी रूह यहां है यानि किस ना किस शरीर में है फिर भी महिमा गाते रहते अच्छा धर्म स्थापन करके गए फिर क्या हुआ मुक्ती में जाने लिए मनुशे कितना माथा मारते हैं उसने तो यह जप तप तीर थादी नहीं सिखाया बाप कहते मैं आता ही हूँ सबकी गती सदगती करने सबको ले जाता हूँ सत्युग में जीवन मुक्ती है एक ही धर्म है बाकी सब आत्माओं को वापिस ले जाते हैं तुम जानते हो वह बाबा है बागवान हम सब माली हैं मम्मा बाबा और सब बच्चे माली बन बीजबोते रहते हैं कलम निकलती है फिर माया के तुफान लग पड़ते हैं अनिक प्रकार के तुफान लगते हैं यह है माया के विघन तुफान लगते हैं तो पूछना चाहिए बाबा इसके लिए क्या करना चाहिए श्रीमत देने वाला बाप है तुफान तो लगेंगे ही नंबर वन है देह अभिमान यह नहीं समझते कि मैं आत्मा अविनाशी हूँ यह शरीर विनाशी है हमारे 84 जन्म पूरे हुए आत्मा ही पुनर जन्म लेती है घड़ी घड़ी एक शरीर छोड़ दूसरा लेना आत्मा का ही काम है अब आप कहते हैं तुम्हारा यह अंतिम जन्म है इस दुनिया में दूसरा जन्म नहीं लेना है ना किसी को देना है पूछते हैं कि फिर स्रश्टी की वरद्धी कैसे होगी अरे इस समय स्रश्टी की वरद्धी नहीं चाहिए यह तो ब्रेष्टाचार की व्रद्धी है, यह रسم रावन से शुरू हुई है, दुनिया को ब्रेष्टाचारी बनाने वाला ठहरा रावन, श्रेष्टाचारी राम बनाते हैं, इसमें भी तुमको कितनी महनत करनी पड़ती है, घड़ी घड़ी दे अभिमान में आ जाते हैं अगर दे अभिमान में ना आएं तो अपने को आत्मा समझे सत्यूग में भी अपने को आत्मा तो समझते हैं न जानते हैं अभी यह हमारा शरीर व्रिद्ध हुआ है इनको छोड़ कर नया लेंगे यहां तो आत्मा का भी ग्यान नहीं है अपने को देह समझ बैठे हैं इस दुनिया से जाने की दिल उनकी होती है जो दुखी होती है वहां तो है ही सुख बाकि आत्मा का ग्यान वहां रहता है एक शरीर छोड़ दूसरा लेते हैं इसलिए दुख नहीं होता वे सुख की प्रालब्द है यहां भी आत्मा तो कहते हैं फिर भल कोई आत्मा सुपरमात्मा कह देते हैं आत्मा है यह तो ग्यान है ना परन्तु यह नहीं जानते कि हम इस पार्ट से वापिस जा नहीं सकते एक शरीर छोड़ फिर दूसरा लेना जरूर है पुनर जनम तो सब मानेंगे कर्म तो सब कूटते हैं ना माया के राज्य में कर्म विकर्म ही बनते हैं तो कर्म कूटते रहते हैं वह ऐसे कर्म नहीं जो कूटने पड़े अब तुम समझते हो कि वापिस जाना है विनाश होना ही है बॉम्स की ट्रायल भी ले रहे हैं, गुसे में आकर फिर ठोक देंगे, यह पावरफुल बॉम्स हैं, गायन भी है यूरोप वासी या दव, बल हम सब धर्म वालों को यूरोप वासी ही कहेंगे, भारत है एक तरफ, बाकी उन सब को मिला दिया है, अपने खंड लिये उन्हों को प्यार तो बहुत है, परंतु भावी ऐसी है, तो क्या करेंगे, ताकत सारी तुमको बाबा दे रहे हैं, योगबल से तुमरा जिले लेते हो, तुमको कोई भी तकलीफ नहीं देते हैं, सिर्फ बाप कहते हैं, मुझे याद करो, दे अभिमान छोड़ो, कहते हैं कि मैं र बाप को क्यों नहीं याद करते हैं, बाप कहते हैं, मुझ परम पिता परमात्मा को याद करो, तुम जीवात्मा को क्यों याद करते हो, तुमको देही अभिमानी बनना है, मैं आत्मा हूँ, बाप को याद करता हूँ, बाबा ने फर्मान किया है, याद करने से विकर्म वि रहते हैं यग्यजपतापादी करते रहते हैं पॉप से भी आशिरवाद लेने जाते हैं यहां बाप सिर्फ कहते हैं कि दे अभिमान छोड़ो अपने को आत्मा निश्य करो यह नाटक पूरा हुआ है हमारे चुरासी जन्म पूरे हुए हैं अब जाना है कितना सहज करके समझ ग्रस्त वेवार में रहते बुद्धी में यह रखो जैसे नाटक पूरा होने पर होता है तो समझते हैं कि बाकी 15 मिनट हैं अभी यह सील पूरी होगी एक्टर से समझते हैं हम यह कपड़ा उतार घर को जाएंगे अभी सब को वापिस जाना है ऐसी ऐसी बातें अपने से कर कितना समय हमने सुख दुख का पार्ट बजाया है यह जानते हैं अभी बाप कहते हैं कि मुझे याद करो दुनिया में क्या क्या हो रहा है इन सब को भूल जाओ यह सब खत्म हो जाने वाला है अब वापिस जाना है वे समझते हैं कि कल्यूग अभी 40,000 वर्ष चलेगा इसक गोर अंधियारा कहा जाता है बाप का परीचय नहीं है ज्यान माना बाप का परीचय अज्यान माना नो परीचय तो गोया घोर अंधियारे में है अभी तुम घोर सोजरे में हो नंबर वार पुर्शर्ट अनुसार अब रात पूरी होने वाली है हम वापिस जाते हैं आज ब पहले तो वापिस जाना होगा, ऐसे यह 84 जन्मों का चक्र फिरता है, यह फिरना बंद नहीं होता है, बाबा कहते हैं, तुम कितनी बार मेरे से मिले होंगे, बच्चे कहते हैं, अनेक बार मिले हैं, तुमारे 84 जन्मों का चक्र पूरा होता है, तो सबका हो जाएगा, इसको कह जाता है ज्यान ज्यान देने वाला है ही ज्यान सागर परमपिता परमत्मा पतित पावन तुम पूछ सकते हो पतित पावन किसको कहा जाता है भगवान तो निराकार को कहा जाता है फिर तुम रगुपति रागव राजा राम क्यों कहते हो आत्माओं का बाप तो वह निराकार ही है समझाने की बड़ी ही युक्ती चाहिए दिन प्रति दिन तुम्हारी उन्नती होती रहेगी क्योंकि गुहे ज्ञान मिलता रहता है समझाने के लिए है सिर्फ अलफ की बात अलफ को भूले तो आरफन हो गए दुखी होते रहते हैं एक द्वारा एक को जानने से तुमें किस जन्म सुखी हो जाते हो यह है ज्ञान वह है अज्ञान जो कह देते परमातमा सर्ववयापी है अरे वह तो बाप है बाप कहते हैं तुम्हारे अंदर भूत सर्ववयापी है पांच विकार रूपी रावन सर्ववयापी है यह बातें समझानी पड़ती हैं हम ईश्वर की गोद में हैं यह बड़ा भारी नशा होना चाहिए फिर भविश्य में देवताई गोद में जाएंगे वहां तो सदेव सुख है शिवाबा ने हमको एडॉप्ट किया है उनको याद करना है अपना भी और दूसरों का भी कल्यान करना है तो राजाई मिलेगी यह समझने की बड़ी अच्छी बात है शे बाबा है निराकार हम आत्मा भी निराकार हैं वहां हम अशरीरी नंगे रहते थे बाबा तो सदेव अशरीरी ही है बाबा कभी शरीर रूपी कपड़ा पहन पुनर जनम नहीं लेते हैं बाबा एक बार री इंकॉर्नेट करते हैं पहले-पहले ब्रामन रचते हैं तो उनको अपना बना कर और नाम रखना पड़े ना ब्रह्मा नहीं तो ब्रामन कहां से आए तो यह वही है जिसने पूरे 84 जन में लिये हैं गोरा जो फिर सांवरा बना है सुन्दर से शाम शाम से सुन्दर बनता है भारत का भी हम शाम सुन्दर नाम रख सकते हैं भारत को ही शाम भारत को ही गोल्डनेज सुन्दर कहते हैं भारत ही कामचिता पर बैठ काला बनता है भा बारत से ही माथा मारना पढ़ता है, भारत वासी फिर और और धर्मों में कनवर्ट हो गए हैं, ये रोपियन और इंडियन में फर्क नहीं दिखाई पढ़ता है, वहां जाकर शादी करते हैं तो फिर क्रिष्चिन कहलाने लग पढ़ते हैं, उनके बच्चे आदी भी फिर उस विपरीत बुद्धी याद्वों और कौर्वों ने प्रीत नहीं रखी जिन्होंने प्रीत रखी उनकी विजे हुई विपरीत बुद्धी कहा जाता है दुश्मन को बाप कहते हैं इस समय सब एक दो के दुश्मन हैं बाप को ही सर्व्यापी कह गाली देते हैं या तो फिर कह देते जन्म मरन रहीते हैं, उनको कोई भी नाम रूप नहीं है, ओ गॉड़ फादर भी कहते हैं, सक्षत कर भी होता है, आत्मा और परमात्मा का, उसमें और परमात्मा में फर्क नहीं रहता, बाकि नंबर वार कम जास्ती ताकत तो होती ही है, मनुष्य भल मनुष्य है, उनम भी तो मर्तबे होते हैं बुद्धी का फर्क है ज्यान सागर ने तुमको ज्यान दिया है तो उनको याद करते हो वह अवस्था तुमारी अंत में बनेगी अमर्त वेले सिमर सिमर सुखपाओ भल लेटे रहो परंतु नीद नहीं आनी चाहिए अपना हट कर बैठेना चाहिए मेनत है वैदे लोग भी दवाई देते हैं अमर्त वेले के लिए यह भी दवाई है रचता बाप और ब्रह्मा द्वारा ब्रह्मन रचकर पढ़ाते हैं यह बात सब को समझानी है अच्छा धारना के लिए मुखे सर हमने इश्वर की गोद ली है फिर देवताई गोद में जाएंगे इसी रुहानी नशे में रहना है अपना और दूसरों का कल्यान करना है अमर्त वेले उठ ग्यान सागर के ग्यान का मनन करना है एक की अव्यभिचारियाद में रहना है दे अभिमान छोड़ स्व्यम को आत्मा निश्य करना है वरदान अमरित वेले से रात तक याद के विधी पूर्वक हर कर्म करने वाले सिद्धी स्वरूप भव अब बाप दादा के वर्दान को विस्तार में समझेंगे अमरित वेले से लेकर रात तक जो भी कर्म करो याद के विधी पूर्वक करो तो हर कर्म की सिद्धी मिलेगी सबसे बड़े से बड़ी सिध्धी है प्रत्यक्ष फल के रूप में अती इंद्रिय सुख की अनुभूती होना सदा सुख की लहरों में खुशी की लहरों में लहराते रहेंगे तो यह प्रत्यक्ष फल भी मिलता है और फिर भविश्य फल भी मिलता है इस समय का परत्यक्षिफल अनेक भविष्य जन्मों के फल से श्रेष्ट है, अभी अभी किया, अभी अभी मिला, इसको भी कहते हैं, परत्यक्षिफल स्लोगन स्व्यम को निमित समझ हर कर्म करो, तो न्यारे और प्यारे रहेंगे, मैं पन आ नहीं सकता स्व्यम को निमित समझ हर कर्म करो, तो न्यारे और प्यारे रहेंगे, मैं पन आ नहीं सकता ओम शंति